हेलो फ्रेंड्स, आपकी आईडी जस्ट 200 में रजिस्ट्रेशन हो गया आपका। अब आईडी ATTIVATION का प्रोसेस हम देखते हैं कि आईडी ATTIVATION के लिए आपको क्या करना है। तो जो भी आपका आईडी और पासवर्ड आपको मिला है उसे सबसे पहले आपको लॉगिन करना है अपनी आईडी। तो यहाँ पे आप लॉगिन आईडी डालिए। लॉगिन आईडी आपका मोबाइल नंबर या जो भी आईडी आपका पड़ा हो उससे आप लॉगिन करेंगे। उसके बाद आप अपना पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डाल के आप लॉगिन करेंगे। जब आपकी आईडी लॉगिन होगी तो आपका डैशबोर्ड ओपन होगा। डैशबोर्ड में आपको आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर और स्पॉन्सर का डिटेल, यानी किसने आपको स्पॉन्सर किया है, उनका मोबाइल नंबर, किसके थ्रू आपकी ज्वाइनिंग हुई है, ये पूरा डिटेल शो करेगा। इसको थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे तो नीचे आपको एक स्लिप शो करेगी, जिस, जिसने आपको स्पॉन्सर किया है उनका नाम और उनका मोबाइल नंबर आपको शो करेगा। इससे आपको क्या करना है, उस व्यक्ति को कॉल करना है और उनको आपको दो सौ रुपये का पेमेंट करना है। जब ये पेमेंट आप उनको एक्सेप्ट कराएंगे तब वो आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी। तो इस तरह से दो सौ का पेमेंट करके आप अपने स्पॉन्सर को अपनी आईडी एक्टिवेट कर सकते हैं। आईडी आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, आपने आईडी, अपनी आईडी लॉगिन करके चेक कर लिया किसे पेमेंट करना है। अब उस आईडी पे चलते हैं जिसकी, अ, स्पॉन्सर से इस नए आईडी का रजिस्ट्रेशन हुआ है। उस आईडी को क्या करना होगा, यानी अगर आपने किसी को अपने स्पॉन्सर से ऐड किया है तो आपको अपनी आईडी से क्या करना है उसमें ये देखते हैं। तो जैसे इस आईडी से एक नई आईडी लगी थी दयाशंकर तिवारी जी के नाम से, तो वहाँ पे हमने देखा था उस आईडी में कि वहाँ पे एक डिटेल शो कर रहा था कि इन किसको, इनको तिवारी जी को ये दो सौ रुपये का पेमेंट करना है। अब हम उस आईडी में आ जाते हैं जिन्हें ये पेमेंट रिसीव होना है। तो जो भी अपने स्पॉन्सर से आईडी क्रिएट करते हैं उनको अपनी आईडी लॉगिन करनी है। आईडी लॉगिन करेंगे तो आपको उस व्यक्ति का नाम, उसका मोबाइल नंबर, ये देखिए नाम, मोबाइल नंबर और ये दो सौ रुपये पेमेंट वो आपको करेगा, ये शो करता है। तो आपको जब दो सौ रुपये आपको मिल जाते हैं, वो व्यक्ति आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपको दो सौ का पेमेंट करेंगे। जब आप कंफर्म हो गए बाई कैश या बाई ट्रांसफ़र किसी भी तरीके से आपको दो सौ रुपये रिसीव हो गए। अब आपको यहाँ से उनकी आईडी को एक्सेप्ट करना है। जब आप यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे तभी उनकी आईडी एक्टिवेट होगी। अगर वो पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो आप यहाँ से उनकी आईडी डिक्लाइन कर देंगे। इस तरह से उनकी आईडी रिजेक्ट हो जाएगी और ये सिस्टम से बाहर हो जाएंगे। तो आईडी एक्सेप्ट करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे इंटर पेरेंट कोड मांगता है। इस पेरेंट कोड में आपको अपनी जो स्पॉन्सर आईडी है वो भरनी होती है, जो आपकी आईडी है जिससे आप इस आईडी को एक्टिवेट करने जा रहे हैं। तो हम इसको भरते हैं।
ये स्पॉन्सर आईडी भरने के बाद आप कहीं भी पेज को टच कर दीजिए तो रिफ्रेश होके ये इस कोड पे जो भी नाम एंट्री होगी वो नाम आपको शो करेगा। इसका मतलब ये कोड सही है। ये भरने के बाद आपको I accept पे क्लिक करके इनकी आईडी को एक्सेप्ट एक्टिवेट कर देना है। जब हम I accept पे क्लिक करते हैं, मैसेज आ गया, इसको ओके कर देंगे और इनकी आईडी जो है एक्टिवेट हो जाएगी। यानी ये जो स्लिप है वो यहाँ से गायब हो जाएगी। ये देखिए डैशबोर्ड आ गया। अब यहाँ पे जो स्लिप थी वो यहाँ से ख़त्म हो चुकी है, यानी कि वो आईडी एक्टिवेट हो गई है। इस तरह से आप किसी की भी आईडी एक्टिवेट कर सकते हैं।